हेलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं अच्छे हैं और स्वस्थ होंगे। और बहुत सारे दोस्तों के कमेंट आ रहे थे बिहार एसआई को लेकर के कि एसआई की तैयारी को कैसे किया जाए और लास्ट बचे हुए ट्वेंटी डेज़ या जो कुछ दिन बचे हैं, इसको कैसे यूज किया जाए ताकि कुछ मार्क्स जो है वो एग्ज़ाम में बढ़ सके। तो चलिए इसी बिंदु पर थोड़ी सी बातें कर लेते हैं और एग्ज़ाम काफ़ी नज़दीक है और उम्मीद करते हैं कि आपने जो सिलेबस के पार्ट है, history, geography, constitution, economics, science and math and reasoning का जो सेक्शन है वो आपने कवर कर लिया होगा, क्योंकि एक अच्छा खासा लंबा समय आपको मिला इस तैयारी के दौरान। तो उम्मीद करते हैं कि एक दो बार आपने इस पूरे सब्जेक्ट्स को अच्छे ढंग से पढ़ लिया होगा। अब इन लास्ट ट्वेंटी डेज़ में क्या करें जिससे हमारे कुछ मार्क्स जो है वो एग्ज़ाम में बढ़ जाए या प्रदर्शन जिसको कहते हैं वो थोड़ा और बेहतर हो जाए। तो उसी पॉइंट्स पे हम लोग बात करेंगे और उम्मीद करेंगे कि इनसे आपको फ़ायदा मिलेगा। तो सबसे पहले लास्ट ट्वेंटी डेज़ में आप जिसको मोस्टली आपको टारगेट करना है वो है आपको रिवीजन। अगर आपने सब कुछ पढ़ लिया है तो एक साइड से आप अपना दो तीन घंटे का समय जो है रिवीजन के लिए रखिए और हर सब्जेक्ट को, जैसे हिस्ट्री आपने पढ़ा है तो उसको एक बार रिवाइज़ कर लेना है, जो आपने नोट्स बनाए हैं उसके थ्रू या जो बुक आपने पढ़ा है और उसमें अंडरलाइन किया है उसके थ्रू आप रिवीजन मस्ट है आपका। और रिवीजन आप दो तीन घंटे का समय प्रतिदिन रखिए और जो निश्चित रूप से कीजिए। ये है हमारे GK सब्जेक्ट के लिए स्पेशली रिवीजन। दूसरा है करेंट अफेयर्स। करेंट अफेयर्स लगभग जो 20 से 25 के रेशियो में पूछे जाते हैं बिहार एसआई के एग्जाम में, और जिसमें रा, राष्ट्रीय, अंतर्राष्ट्रीय और अलग-अलग सेक्टर के करेंट अफेयर्स पूछे जाते हैं। तो जो वार्षिकी की बुक है, पूरे एक वर्ष के जो करेंट अफेयर्स की बुक है, उसको कम से कम दो तीन बार अभी आप बचे हुए 20 दिनों में रिवीजन जरूर कर लें, तभी आप मैक्सिमम जो क्वेश्चन है करंट के वो आप एग्जामिनेशन हॉल में सॉल्व कर पाएंगे। तो करंट के सेक्शन को आप अच्छे ढंग से दो तीन बार रिवीजन करके ही जाए एग्जाम में, वो ज़्यादा आपके लिए फ़ायदेमंद होगा। अब बात करते हैं इसके अलावा क्या-क्या करना है हमें। तो इसके अलावा है जितना अधिक से अधिक आप प्रैक्टिस कर सकते हैं एग्जाम से पहले, जितने अधिक से अधिक क्वेश्चन, अलग-अलग टाइप के क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे, उतना ज़्यादा आपके ऑब्जेक्टिव पर पकड़ मजबूत होगी, जो कि न केवल आपको एस I P T बल्कि बी पी एस सी के एग्जाम और एस I mains में भी आपको काफ़ी फायदेमंद रहेगा। तो अब बचे हुए समय में आप ऑब्जेक्टिव पर जितना ज़्यादा प्रैक्टिस कर सकते हैं उतना ज़्यादा प्रैक्टिस कीजिए। प्रतिदिन कम से कम एक से दो सेट आप बनाइए। और इसके अलावा अगर आपके पास प्रीवियस ईयर क्वेश्चन बैंक है, अलग-अलग एग्जाम के भी क्वेश्चन बैंक है, तो उसको बना सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि एसआई के ही क्वेश्चन बैंक बनाएं, क्योंकि एसआई के एग्ज़ाम अगर देखेंगे तो मैक्सिमम दो तीन ही एग्ज़ाम आपको मिलेंगे, तो दो तीन क्वेश्चन बैंक से कुछ नहीं होने वाला है। आपको अलग-अलग एग्ज़ाम जैसे पीसीएस लेवल के एग्ज़ाम और एसएससी लेवल के एग्ज़ाम के भी क्वेश्चन बैंक्स अगर आपके पास है तो उसको आप डेली प्रैक्टिस करें। यानी कम से कम एक सेट एसआई के लिए और कुछ क्वेश्चन बैंक के क्वेश्चन सब्जेक्ट वाइज आप डेफिनेटली प्रतिदिन प्रैक्टिस करें।
जितना ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन पर आपका प्रैक्टिस होगा, उतनी ज़्यादा से ज़्यादा आपको मदद मिलेगी एग्जामिनेशन हॉल में ऑब्जेक्टिव्स को सॉल्व करने के लिए। जब हम लोग भी पढ़ाई करते थे तो उस दौरान ये एक चीज़ हम लोग ध्यान में रखते थे कि जितना अधिक से अधिक ऑब्जेक्टिव आप टैकल करके जाते हैं एग्जामिनेशन हॉल में आपको लगेगा कि ये ऑब्जेक्टिव्स मेरे पढ़े हुए ऑब्जेक्टिव्स है, इनको मैंने कहीं देखा है, इनको मैंने कहीं समझा है तो उस क्वेश्चन को आप नए क्वेश्चन के रूप में नहीं देख पाएँगे। एक अनुभव होगा कि इस क्वेश्चन को मैंने पहले भी देखा है। तो इस तरीके से आप ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन को हल कर पाएँगे। तो इस तरीके से आप अपने बचे हुए 20 दिनों की रणनीति जो है वो तैयार कर लें। एक पार्ट रखें रिवीजन के लिए। रिवीजन स्पेशली उन सेक्शंस का करें जहाँ पे आपको अधिक क्वेश्चन आते हैं। जैसे बात करें एसआई के पूरे सिस्टमेटिक एग्जाम की, तो हिस्ट्री से लगभग 10 से 12 क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ज्योग्राफी से 8 से 10 क्वेश्चन पूछे जाते हैं, कॉन्स्टिट्यूशन की बात करें तो यहाँ से भी 8 से 10 क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, इकोनॉमिक्स से 4 से 5 क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इसके अलावा अगर बात करें साइंस से, तो साइंस से लगभग 20 क्वेश्चन आते हैं, जिसमें बायो से सबसे अधिक प्रश्न होने की संभावना होती है। इसके अलावा केमिस्ट्री और फिर फिजिक्स से प्रश्न आते हैं। मैथ से भी रिसेंट के ईयर में 5 प्रश्न आते हैं, तो कोशिश ये करना है कि मैथ के जो प्रैक्टिस सेट में आप प्रैक्टिस कर रहे हैं वो अच्छे से कर ले, ताकि एग्जाम में वो 5 में से 4 या 5 में से 5 आप नंबर उठा सके, क्योंकि एक एक नंबर जो है महत्वपूर्ण हो जाता है एग्जाम में। और करेंट सेक्शन से 20 से 25 क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो इस तरीके से आपके 100 क्वेश्चन का ये लगभग रेशियो जो है वो इस क्रम में बैठता है। तो आप करेंट को डेली पढ़ेंगे, सेट डेली बनाएँगे ऑब्जेक्टिव्स के, और जो सेक्शन आपने पढ़ लिया है बट उसका रिवीजन आपको अभी भी लगता है कि नहीं इसका एक दो बार और रिवीजन करना पड़ेगा ताकि मेरा कॉन्फिडेंस अच्छा हो जाए, मेरे परसेंटेज जो है वो अच्छे हो जाए, मेरे क्वेश्चन अधिक से अधिक सही हो, तो इसके लिए रिवीजन आप निश्चित रूप से करें। अगर आपके पास पुराने आपके नोट्स अपने नोट्स नहीं है, आपके बुक के रेफरेंस नहीं है, तो आप लूसेंट लास्ट टाइम में रिवीजन के लिए एक अच्छा माना जाता है। यदि आपने कहीं कोचिंग की है या आपने अपने नोट्स बनाए हैं तो उस नोट्स को आप ज़रूर पढ़ लीजिएगा। इसके अलावा एडुटेरिया के जो सब्जेक्ट वाइज वीडियोज़ हैं वो भी आपको लास्ट टाइम में काफ़ी हेल्प करेंगे। प्रतिदिन दो तीन वीडियोज़ आप ज़रूर देखिए हिस्ट्री के, पॉलिटी के, और इस तरीके से आपका लास्ट टाइम में बहुत तेज़ी से रिवीजन हो जाएगा और एग्ज़ाम में आपको काफ़ी फ़ायदा मिलेगा। अब इसमें मैं एक आपकी हेल्प ये करना चाह रहा हूँ कि मैं अभी एवरी डे जो है आपके लिए एक सेट लेके आऊँगा और अभी से लेकर के एग्ज़ाम तक हम लोग प्रतिदिन एक एक सेट जो है इसको रिवीजन करेंगे और लगभग 20 दिनों में 20 सेट आपको प्रोवाइड किया जाएगा डिस्क्रिप्शन के साथ, जो कि यूट्यूब पे वीडियो के माध्यम से रहेगा, जिसमें आप सुन लेंगे तो आपको सौ के सौ प्रश्न जो है आपको याद हो जाएँगे। साथ ही साथ उसके डिस्क्रिप्शन पार्ट से आपको बहुत सारे क्वेश्चन याद हो जाएँगे। तो मेरी कोशिश रहेगी कि इस बचे हुए बीस दिनों में आपको पाँच, सात या दस नंबर आपके पढ़ाई में इंक्रीज कर सकूँ, जिसके कारण आपका रिजल्ट जो है वो निश्चित रूप से पीटी में हो सके। तो आप सभी को ढेर सारी शुभकामनाएँ हैं और अपनी तैयारी में लग जाइए जोरों शोरों से, क्योंकि समय बहुत कम है और समय बहुत कीमती है।
क्योंकि एक बार पीटी का एग्ज़ाम हो जाएगा तो फिर आप एक दो नंबर के जो लिए परेशान हो रहे हैं वो फिर आपके समय वापस नहीं आएंगे। तो ऐसे में आ, मेरी अभिलाषा यही है कि आप लोग तन मन से इस समय का उपयोग कीजिए और अच्छे से पढ़ाई कीजिए। पिछले बार भी बहुत सारे बच्चों ने जो है अच्छा प्रदर्शन किया, बहुत सारे दोस्तों ने बहुत अच्छा प्रदर्शन करते हुए सफलता अर्जित की और इस बार की सूची में आप भी अपना नाम दर्ज कराइए। तो आप सभी को ढेर सारी शुभकामनाएं और मिलते हैं सेट प्रैक्टिस के साथ। आप सभी को पुनः एक बार आने वाले एग्जाम के लिए ढेर सारी शुभकामनाएं। कुछ दोस्त ये सोच रहे होंगे कि बीपीएससी के लिए सर क्यों नहीं बता रहे हैं, तो एसआई का एग्जाम नज़दीक में है। जैसे ही एसआई के एग्जाम कंप्लीट होने पर आ जाएगा उसके बाद से हम लोग जो है बीपीएससी के लिए इसी प्रकार से सेट और अदर्स माध्यम से जो है आपको मटेरियल्स जो है वो प्रोवाइड कराए जाएंगे। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं सेट के माध्यम से। धन्यवाद।